ज्योति बहुत ही पढ़ी लिखी महिला है। उसके पति भी बहुत पढ़े लिखे हैं और बेटे को भी अच्छी शिक्षा दी है। इसलिए ज्योति सबके सामने गर्व से रहती है और कभी भी कोई भी बात कहने के लिए पीछे नहीं हटती है। ज्योति की इस आदत से मीना हमेशा डरती रहती है। वो इसलिए क्योंकि उसने अभी तक दसवीं कक्षा भी पास नहीं किया है और जो भी पढ़ा है वो हिंदी में ही पढ़ा है।
क्या हुआ है मीना, तुम हर रोज सुबह होते ही ऐसे परेशान क्यों होने लगती हो?
सासू माँ की डर से मुझे हिंदी के अलावा कुछ नहीं आता है और सासू माँ इंग्लिश के अलावा कुछ नहीं कहती है, इसलिए।
तूने अभी तक नहीं बताया ये बात मम्मी को। चलो आज बता ही देते हैं, अगर उन्हें खुद से पता चला तो अच्छा नहीं होगा।
ऐसे कहते हुए मीना के मना करने के बावजूद भी करण उसे ज्योति के पास ले जाकर सारी बात बताता है। मीना को ज्यादा पढ़ना नहीं आता है और इस बात से वो हर रोज परेशान हो रही है कहकर। इसका मतलब मैं इतने दिनों से अनजाने में सबसे झूठ बोल रही थी। ये करवा दिया बहू मुझसे। पहले क्यों नहीं बताया ये बात मुझे तुम दोनों में से किसी ने भी? तब नहीं तो अब पढ़ना तो पड़ेगा अब तुम्हें।
अब कैसे मम्मी जी, मीना को दस से पढ़ना पड़ेगा। मीना ने आपको नहीं बताया, लेकिन मैं तो जानता था ना उसके बारे में। अब रहने दो ना इस बात को।
ज्योति कहती है कि नहीं नहीं, मीना को पढ़ाई तो करनी पड़ेगी और इसलिए वो उसे ले जाकर एक अच्छे स्कूल में एडमिशन भी करवा देती है। मीना को स्कूल में बच्चे अजीब से देखकर अजीब बातें ही करने लगते हैं।
हाँ, मुझे भी ऐसा ही लगा था, लेकिन ये तो हमारे साथ बैठती है। इसी तरह कौन पढ़ाई करता है? <laughs> हमें क्या, चुपचाप पढ़ाई करो। टीचर ने देख लिया तो छोटी बच्ची को परेशान कर रहे हैं कहकर पनिशमेंट दे देगी। <laughs>
चाहे कोई कुछ भी कहे कहकर मीना अपनी सासू माँ के लिए खूब मेहनत से पढ़ाई करती है। ऐसे ही दिन गुजरते जाते हैं। फिर एक दिन एक पड़ोस की महिला ज्योति से मिलने के लिए आती है और ऐसे कहकर जाती है, वैसे तो तुम बड़ी बड़ी बातें करती हो, लेकिन मेरी पोती कह रही थी कि तुम्हारी बहू उसकी क्लास में दसवीं कक्षा की पढ़ाई कर रही है, क्या वो अनपढ़ है? ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरी बहू भी पढ़ी लिखी है, लेकिन हिंदी में पढ़ाई की है उसने। अब इंग्लिश सीखने की ख्वाहिश हो रही है, इसलिए पढ़ाई कर रही है। तुम्हें अपना जवाब मिल गई हो तो मुझे घर में कुछ काम करने हैं। ऐसे कहकर ज्योति पहली बार बड़ी मुश्किल से झूठ बोलकर अपनी पड़ोसी को भेज देती है और एक लंबी सांस लेकर, सासू माँ, मैं हर रोज स्कूल तो जा रही हूँ, लेकिन आगे एग्जाम्स है, ये बात मुझे परेशान कर रही है। मुझे लग रहा है कि मैं पास नहीं हो पाऊंगी। ऐसे कैसे पास नहीं होगी बहू, मैं हूं ना। मैं तुम्हें स्कूल खत्म होने के बाद हर विषय अच्छे से समझाऊंगी और पढ़ाऊंगी। ठीक है कहकर मीना स्कूल खत्म होने के बाद अपनी सासू माँ से ट्यूशन पढ़ने लगती है। ऐसे दिन रात की मेहनत के बाद एग्जाम्स अच्छे से लिखकर पहले नंबर पर पास होती है मीना।
जैसे तैसे दस निकल लिया है। अब तुम्हारे सर से बड़ी समस्या हट गई है मीना, अब तो तुम खुश हो ना?
ये कैसी बातें कर रहा है करण? अगर मेरी बहू को ये समस्या लगती तो वो सिर्फ पास होती, पहले नंबर पर नहीं आती। उसमें पढ़ने की इच्छा कुट कुट कर भरी है। ऐसे ही मीना भी और पढ़ाई करने की अपनी इच्छा बताती है करण को। कुछ सालों तक खूब पढ़ाई करने के बाद मीना एक अच्छे से स्कूल में बच्चों को इंग्लिश सिखाने की नौकरी कर रही है। वही मीना जिसे पहले इंग्लिश में खुद का नाम तक लिखना नहीं आता था। अरे आओ आओ दोस्त, तुम्हारी ही तो इंतजार था। कैसे हो और तुम्हारी पोती क्या कर रही है अभी? तुम्हें और तुम्हारी बहू को मान गई ज्योति। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। मेरी पोती फिलहाल शादी करने की तैयारियों में लगी है। दो दिन बाद है शादी, जरूर आना। आखिरकार ज्योति गर्व से अपनी बहू के बारे में सबको सच बताती है और दोनों सास बहू की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था।
बहुत समय पहले कांतारा नाम का एक साधारण से दिखने वाले व्यक्ति हमेशा सफर करता रहता है और जिस भी गांव में पहुंचता है वहां के लोगों की बीमारियां ठीक कर देता है और गरीबों को दान देता है। हमने तो सपने में भी नहीं सोचा था कि आपके कदम हमारे गांव में पड़ेंगे। आप यहाँ पर आए, हमें ये देखकर बहुत खुशी है कांतारा जी।
औरों का भला करना ही मेरा जीवन का एक मुख्य लक्ष्य है। मुझे खुशी हुई ये जानकर कि आप लोगों ने मुझे पहली नजर में ही पहचान लिया।
ऐसे कहकर कांतारा उन सबको अच्छा खासा दान देकर वहां से आगे बढ़ जाता है। कांतारा को ये सब करते हुए देखकर मालकेश नाम के एक धनवान के मन में बहुत गलत विचार आते हैं।
मैं सिर्फ इस गांव के सबसे बड़ा धनवान हूँ। अगर ये कांतारा मेरा हाथ लग जाएगा तो मैं इस दुनिया का सबसे बड़ा धनवान बन सकता हूँ।
ऐसे सोचते हुए मालकेश कांतारा गांव से निकलकर जंगल के रास्ते पर पहुंचने का इंतजार करता है। जैसे ही कांतारा जंगल में पहुंचता है, मालकेश अपने दो आदमी पुलकर और दुलकर को कांतारा को उठाकर लेकर आने के लिए भेजता है। दोनों ऐसे ही उठाकर लेकर आते हैं उसे।
कौन हो तुम सब? मुझे यहाँ पर ऐसे जबरदस्ती क्यों उठाकर लेकर आए हो? क्या चाहते हो तुम मुझसे? शांत हो जाओ कांतारा, कितने सवाल करते हो तुम। भले ही मेरे आदमी तुमने जबरदस्ती उठाकर लेकर आए हैं, लेकिन हम भी भले लोग ही हैं और तुम्हारी मदद चाहते हैं।
ऐसे कहते हुए मालकेश कांतारा को अपनी इच्छाएं बताता है। उसकी इच्छाएं सुनकर कांतारा गुस्सा हो जाता है और किसी भी हाल में उसकी मदद नहीं करेगा कहता है।
मैं भला लोगों की मदद करता हूँ, तुम जैसे दुष्टों की नहीं। तुम खुद का और मेरा वक्त बर्बाद कर रहे हो। अब दुष्ट कह दिया है तो हमारी दुष्टता भी देख लो कांतारा जी। दुलकर, पुलकर, इसका सर पर दो बाल्टी ठंडा पानी डालकर ऐसे ही छोड़ दो। कल सुबह तक अकल टिकाने आ जाएगा इसकी।
दुलकर और पुलकर दो बाल्टी ठंडा पानी लेकर आकर कांतारा पर डालते हैं। उसके बाद उसे ऐसे ही कुर्सी से बांधा हुआ छोड़कर वहां से चले जाते हैं।
घर लौटने के बाद दुलकर देखता है कि उसकी पत्नी और बच्चे बहुत खुश हैं।
क्या बात है लैला, आज बहुत खुश लग रहे हो तुम सब।
आज गांव में कांतारा आए थे, उन्होंने बच्चों की तबीयत ठीक कर दी और हमें थोड़ा सा दान भी दिया है। वो बहुत अच्छे हैं, सबकी मदद करते हैं। अपनी पत्नी की बात सुनने के बाद दुलकर को बुरा लगता है, क्योंकि वो अभी अभी उसी कांतारा को ठंडे पानी में छोड़कर आया है, इसलिए वो बेचैन और परेशान हो रहा था। तब उसे उसकी पत्नी पूछती है कि बात क्या है।
मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है लैला। मैंने और पुलकर ने मालिक के कहने पर एक बंद कमरे में ठंडे पानी में भीगने के लिए छोड़कर आए हैं।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या दुलकर? कांतारा के साथ ऐसा करने का सोचा भी कैसे तुमने? अभी जाकर उन्हें आजाद कर दो।
नहीं कर सकते हैं लैला, चाबी मालिक के पास है, कल सुबह तक इंतजार करना पड़ेगा।
ऐसे सुबह तक इंतजार करते हैं। सुबह होते ही दुलकर पुलकर के घर जाने वाला होता है, लेकिन पुलकर ही उसके घर आकर कांतारा के बारे में बताता है। ठीक है कहकर दोनों कांतारा को बचाने के लिए जाते हैं।
आए हो तुम दोनों, मैं तुम्हें ही बुलवाने वाला था। चलो उस कांतारा की खबर लेते हैं। हम यहाँ पर कांतारा को परेशान करने के लिए नहीं आए हैं, उनकी मदद करने के लिए आए हैं। ये क्या बकवास कर रहे हो? कल तक तो ठीक थे, आज अचानक से क्या हो गया है तुम्हें? मरना चाहते हो क्या?
ऐसे पुलकर मालकेश को अपनी बातों में उलझाता है और दुलकर जाकर कांतारा को आजाद कर देता है।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया मित्र, ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा मैं।
ऐसे कहकर कांतारा मालकेश को लेकर वहां से गायब हो जाता है। उसके बाद कभी भी कोई भी मालकेश और कांतारा को नहीं देखते हैं।